मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। साथियों एक बार आप जुड़ जाइए बेहतरीन तरीके से। यह सेशन डेली 9 बजे होता है साथियों। यह आज का पांचवा टेस्ट है science का, और यह science का टेस्ट सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। चाहे आप यूपी पीसीएस तक के एग्जाम को दीजिए, SSC GD हो गया, UPTET, रेलवे, Group_D जितने भी एग्जाम्स हैं, UPSI, UPSSC_PET जो होने वाला है, CTET हो गया, चाहे जो भी इंडिया लेवल का एग्जाम हो साथियों, आप अगर डेली ये सेशन फॉलो करते हैं तो हम इतना गारंटी के साथ कहते हैं साथियों, हंड्रेड, हंड्रेड के हंड्रेड वन यानी कि वन हंड्रेड वन परसेंट अगर आप इस सेशन को देख रहे हैं डेली तो एक भी प्रश्न आपका इससे बाहर नहीं जाने वाला है, इतना मान के चलिएगा। लेकिन बशर्ते डेली देखिए। आज हम लोग 20 से 25 क्वेश्चन करेंगे क्योंकि इसमें आज कम क्वेश्चन इस वजह से लिया गया है, जो आपका दूसरा चैप्टर है आज खत्म होने वाला है science में, यानी फिजिक्स में। जो दूसरा चैप्टर खत्म होगा दोस्तों ग्रेविटी वाला, उसमें हम लोग 25 क्वेश्चन के साथ खत्म करेंगे, अन्यथा 30 या फिर इकतीस प्रश्न होते ही हैं एक में, एक टेस्ट में। तो दोस्तों चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस 25 क्वेश्चन में आप पूरा का पूरा प्रयास करिएगा कि हम लोग पूरा का पूरा नंबर गेन करें, क्योंकि बेहतरीन तरीके से आपने पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ लिया है। चलिए, तो पहला प्रश्न है, पृथ्वी के भ्रमण की गति होती है, यानी कि किसकी बात करा, भ्रमण। देखिए दो तरीके से पृथ्वी गति करती है, एक तो रिवॉल्यूशन होता है साथियों, एक रोटेशन होता है। रोटेशन, रोटेशन होता है। जो रिवॉल्यूशन होता है वो तो सन के अराउंड होता है, जिससे ऋतुएं परिवर्तन होती हैं जब पृथ्वी घूमती है, किसके अराउंड में, सन के अराउंड में। और दूसरा है रोटेशन, जब पृथ्वी अपने धुरी पर, अपने एक्सिस पर घूमती है, नाचती है, तो उसे बोला जाता है दोस्तों कि दिन और रात का होना। तो इस प्रकार की गति पृथ्वी कितने समय में कर लेती है, जो दिन और रात होता है आपको पता है 24 घंटे में आपका अंतर होता है, बारह, बारह घंटे का दिन होता है, लगभग बारह घंटे का रात होती है, है ना, होता है ना। ये चीज़ें, ये चीज़ हम बिल्कुल बेहतरीन तरीके से ज्योग्राफी में पढ़ रहे हैं। ज्योग्राफी का बिल्कुल फुल सेशन तो साथियों चल रहा है, डेली आप फॉलो करें ज्योग्राफी का, लगभग 15 से 20 सेशन हो चुका है। अगर आप डेली सारे सेशन फॉलो कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल दोस्तों 100% गारंटी के साथ कहते हैं आप बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे हो और एक भी प्रश्न किसी एग्जाम में नहीं छोड़ के आओगे आप, बशर्ते सारे क्लासेस फॉलो करिए। पृथ्वी का भ्रमण की जो गति होती है दोस्तों, इसमें तो हो जाएगा 2.8 किलोमीटर पर मिनट। देखिए मिनट में दिया है, लेकिन आप सिर्फ एक चीज़ याद रखेंगे, पता है क्या, ten thousand, ten thousand, ten thousand दोस्तों, टेन थाउजेंड क्या याद करेंगे, देखिए ten thousand मील, टेन थाउजेंड मील kilometre per hour, kilometre per hour, ten thousand मील किलोमीटर पर हावर गति होती है किसकी दोस्तों, पृथ्वी की, यानी अर्थ का। अर्थ अपना चक्कर मतलब इस स्पीड से घूम रहा है, कितने दोस्तों, टेन थाउजेंड मील, आपको पता है माइल, माइल मतलब कि one point six, one point six दोस्तों होता है किलोमीटर, वन माइल बराबर, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि जब आप दौड़ने जाते हैं तो वहाँ पे वन माइल दौड़ना होता है, वन माइल का मतलब क्या हुआ, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। तो टेन थाउजेंड में अगर आप वन पॉइंट सिक्स का मल्टीप्लाई करते हैं तो लगभग बता देते हैं सोलह सौ छप्पन किलोमीटर पर हावर, यही दोस्तों लगभग है और यही एक्यूरेट डाटा है, याद रखेंगे। अब इसको मिनट में चेंज करेंगे तो 2.8 किलोमीटर पर मिनट आएगा। एक मिनट में 2.8 किलोमीटर के भ्रमण के हिसाब से पृथ्वी क्या कर रही है दोस्तों, घूम रही है। तो इसका राइट आंसर ए। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं।
हॉर्स, एक हॉर्स पावर का मान किसके बराबर होता है? साथियों पहली बात तो आप लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, लास्ट तक जरूर अगर बने रहते हैं तब जाके आपको कुछ इसका फायदा मिलने वाला है, अन्यथा इसका कोई फायदा नहीं मिलने वाला है आपको। एक हार्स पावर दोस्तों बराबर किसके होता है? ये तो बेहद आसान क्वेश्चन है, सात सौ छियालीस वाट, यानी कि सेवन फोर सिक्स वाट। तो उसमें याद रखेंगे एक वाट बराबर कितना जूल होता है, एक किलो वाट बराबर कितना जूल होता है, तो बताएंगे three point six, three point six into ten to the power में सिक्स जूल होता है एक किलो वाट बराबर। अगर एक वाट बराबर पूछता है तो इसमें क्या करेंगे, टेन के पावर थ्री का गुणा कर देंगे दोस्तों, एक वाट में आ जाएगा, है ना, बस यहाँ पे नाइन हो जाएगा। ये चीज़ याद रखेंगे। चलिए तीसरे प्रश्न की तरफ, पावर का एसआई मात्रक वाट में बताना है दोस्तों आपको। पावर का एसआई मात्रक आप वाट में बताइए क्या होगा। दोस्तों पावर का मतलब क्या, शक्ति, शक्ति का मतलब क्या, पी, पी जैसे कि हम बोलेंगे विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति बराबर क्या होता है, W upon T, W upon T ही तो होता है। ये आपका वर्क है, ये आपका क्या है, टी समय है, यही तो होता है, यही सेम होता है। अगर बोला जाता है पावर का केवल और केवल आप यूनिट बताइए तो आप बताएंगे दोस्तों वाट होता है, लेकिन वाट किसके तुल्य है आपको यह बताना है। वाट किसके तुल्य है, डब्ल्यू बटे टी है तो ये जूल है, ये आपका समय है। तो अगर आप इस तरह देखेंगे, इसको हम एम के एस में बदलेंगे, एम के एस यानी कि मीटर किलोग्राम सेकेंड में बदलेंगे, तो इसका राइट आंसर क्या मिलने वाला है साथियों हमें, इसका राइट आंसर क्या मिलेगा हमको, किलोमीटर स्क्वायर, किलोमीटर स्क्वायर क्या मिलेगा, किलोमीटर स्क्वायर सेंटी मतलब सेकंड के पावर थ्री, सेकंड के पावर माइनस थ्री साथियों, क्योंकि आपको पता है एक सेकंड नीचे है ही। अगर जूल, एक जूल कार्य बराबर क्या होता है बताइए, कार्य के बराबर क्या होता है, बल गुणे विस्थापन। कार्य बराबर यही तो होता है, कार्य इक्वल टू यानी कि वर्क जो आपका जूल होता है बल गुणे विस्थापन के बराबर होता है। बल गुणे विस्थापन, बल गुणे विस्थापन, विस्थापन मतलब मीटर पर सेकंड, यही तो होगा। और अपान में सेकंड तो था ही, तो यह वर्क के प्लेस पे आ गया। अब इसका मात्रक निकाल लीजिए, और सेकंड है, जब इसका मात्रक निकालेंगे मीटर पर सेकंड ये कि यहाँ से आएगा, एक सेकंड नीचे और आ गया, और इसमें भी एक सेकंड छुपा होगा। इस तरह जब सेकंड ऊपर जाएगा तीन सेकंड, तो सेकंड के पावर क्या आएगा साथियों, माइनस थ्री ना आएगा, तो माइनस थ्री वाला इस तरह पकड़ सकते हैं, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अन्यथा आप निकाल सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ बशर्ते आपको फार्मूला याद होना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न देखिए, हमने कल पढ़ाया था लीवर के बारे में। दोस्तों सिंपल मशीन तीन प्रकार का होता है, हमने बताया था हार्मोनिक जो मशीन होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, एक lever one, lever two, lever three, यही तो हमने बोला था। जो लीवर वन होता है, ध्यान से देखिए एक बार फिर से रिवीजन करा देते हैं। जो लीवर वन होता है साथियों, इसमें जो फलक्रम होता है, जैसे कि अगर कैंची है तो कैंची में बीच में यहाँ पे कटिया टाइप में ठोका होता है ना, जब हम घुमाते हैं यहाँ से कैंची को पकड़े घुमाते हैं तो जो घूमता है उसे फलक्रम बोलते हैं, आलम्ब जिसे बोला जाता है। और यहाँ पर आप भार रखते हैं, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, एफ बोलते हैं। और यहाँ पर आप एफर्ट लगाते हैं, एफर्ट लगाते हैं साथियों, ई हो गया। तो इस तरह जब जिसमें फलक्रम बीच में होता है, वैसी सारी के सारी सिंपल मशीन हमारी लीवर वन में आ जाती हैं। अब जिसमें यफ बीच में होता है, यानी कि बल बीच में होता है, जैसे सरौता हो गया, सरौता जिससे सुपारी काटने वाली होती है, और सुपारी काटने वाला हो गया, ये क्या है, सरौता है। सरौता किसमें आ जाएगा तो साथियों, ये आ जाएगा लीवर टू में। और लीवर थ्री में क्या आएगा, लीवर थ्री में जैसे चिमटा हो गया, चिमटा क्या कर रहा है, एफर्ट, हम लोग बीच में दबाते हैं चिमटा को, इस तरह चिमटा बना होता है ना, हम लोग क्या करते हैं बीच में दबाते हैं और साइड में रोटी होता है और यहाँ पे फलक्रम होता है। तो यफ और यफ और इधर हमारा यफ हो गया, इधर एफ हो गया, अब इधर हमारा फलक्रम हो गया, फलक्रम यानी कि वो उसको भी एफ से दिखाते हैं, तो फलक्रम हो गया। और जो हमारा यहाँ पे एफ है, फोर्स को हम वेट से दिखाते हैं, भार से, डब्ल्यू से दिखाते हैं, और हम एफर्ट लगा रहे हैं बीच में, तो जब एफर्ट बीच में लगता है तो लीवर थ्री होता है। अब जब एफर्ट यानी जब फलक्रम बीच में होता है तो उसमें लीवर वन होता है साथियों। तो इसमें बताइए कौन सा लीवर वन का एग्जाम्पल है, फटाफट बता दीजिए। प्लास, प्लास ही तो है, प्लास को देखते हैं बीच में होता है, सरौता नहीं होगा, सरौता तो लीवर टू का है और चिमटा जो है लीवर थ्री का है, तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा साथी। चलिए नेक्स्ट, क्षैतिज वृत्त में नियत चाल से गतिशील वस्तु के लिए नियत है, बताइए कोई अगर वृत्त में न क्षैतिज वृत्त में नियत चाल से कोई वस्तु गतिशील है तो किस लिए गतिशील है, क्या है उसमें, यानी कि त्वरण, उसका जो क्या चीज़ नियत रहता है, तो बता देंगे त्वरण। आप सिंपल में समझ जाइए, अगर आप कभी भी सड़क पे रोड पे चलते हैं, मान लीजिए बाइक से रोड पे चल रहे हैं, अगर आप अपना एक्सीलरेटर धीमा और तेज करेंगे, धीम मध्यम और तेज, यानी कि स्लो और फास्ट करेंगे, तभी तो आपकी स्पीड बढ़ेगी घटेगी। जो आप अपनी स्पीड बढ़ाओगे घटाओगे तो मतलब कि एक्सीलरेटर आपको ऑन और ऑफ, मतलब कि आगे और पीछे करना पड़ेगा, तेज और धीमा करना पड़ेगा। लेकिन आप अपना स्पीड कंटिन्यू कंटिन्यूअस वही रखना चाहते हैं, ना ही घटाना चाहते हैं ना ही बढ़ाना चाहते हैं, तो एक्सीलरेटर आप कभी भी स्लो और फास्ट नहीं करोगे। उसी तरह जैसे आपने बाइक का हैंडल पकड़ा हुआ एक्सीलरेटर उसी तरह पकड़े रहेंगे, तो वही चीज़ बताया जा रहा है, मतलब जो त्वरण होगा वो हमारा क्या रहेगा, नियत रहेगा साथियों, ये चीज़ याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, रॉकेट, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर क्या होगा साथी, हमने कल भी इसके बारे में डिस्कस किया था। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है साथी, ये तो सबको याद होगा, बता देंगे। संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, कम से कम बीसों पच्चीसों बार अनेकों एग्जाम में पूछा गया है, रेलवे में तो बहुत बार पूछा गया है, यूपी टेट, सी टेट, दोस्तों जो भी आगामी एग्जाम्स हैं अगर आप बस फॉलो करिए सारा सेशन science का और current affair का जो डेली छः बजे आता है, यहाँ से एक भी प्रश्न आपके गलत नहीं होने वाले हैं। चलिए, किस प्रकार के रेल इंजन की दक्षता सर्वाधिक होती है? अच्छा आप बताइए, आप कभी एनर्जी देते हो? मान लीजिए यहाँ पे केतली रखा हुआ है, केतली में पानी भरा हुआ है, गर्म पानी, मान लीजिए चाय ही भरा हुआ है, चाय ठंडी का समय है, चाय आप पीते हैं गर्म गर्म बिल्कुल ठंडी में, गर्मी में अगर चाय ना, चाय ना ही पिएँ तभी बेटर होगा, सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होता है अगर चाय ना पिएँ। चाय के जगह आप काढ़ा ले लें, गर्म पानी ले लें, या आपके थोड़े से जो लंग्स वगैरह होते हैं, फेफड़े होते हैं, लीवर वगैरह होते हैं, मतलब कि जो हमारा हमारा स्टमक होता है उसमें रूह ही होता है, रूह ही करके एक बाल नुमा होता है आकृति। अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो आपके कभी भी गैस वगैरह नहीं बनता है। लेकिन अगर जो आदि हैं भाई वो पीते ही हैं चाय, तो मान लीजिए चाय आप टेबल पर रखे हुए हैं, इस तरह कप में हमने कप बना दिया, इस तरह कप में आपने चाय रखा हुआ है टेबल पे। अब आप क्या किए कि कुछ टाइम चाय रखने के बाद आप चले गए थोड़ा सा बाहर बरामदे में पेपर वगैरह लाने, तब तक चाय क्या हो रहा है, ठंडा हो रहा है कि नहीं हो रहा है बताइए। चाय ठंडा हो रहा है ना साहब। अगर चाय ठंडा हो रहा है तो चाय का जो गर्माहट है कहाँ पे जा रहा है, इन्वायरमेंट में जा रहा है, इन्वायरमेंट में जा रहा है, जाएगा भाई, जाहिर सी बात है इन्वायरमेंट में जाएगा तो क्या होगा, चाय ठंडी होगी। लेकिन अगर हम बोलेंगे इसका एनर्जी कहाँ गया, तो आप बोलेंगे सर इन्वायरमेंट में चला गया, भाप बन के चला गया, तो ये तो हो गया। अब डीजल की बात आती है, बताइए डीजल में क्या सारे के सारे डीजल जो आप गाड़ी में डलवाते हैं क्या उसका डायरेक्ट आप यूज कर लेते हैं, क्या कुछ खत्म नहीं होता है, कुछ धुएँ के रूप में नहीं निकलता है, साइलेंसर से निकलता है ना, तो क्या होता है, हमारा हानि तो होता है। सारे के सारे एनर्जी को हम पूरे रूप से पर्याप्त रूप से, मतलब कि जितना हमें चाहिए उतना नहीं मिल पाता है, वो कुछ लॉस हो जाते हैं। तो जो लॉस होता है डीजल में भी लॉस होगा, पेट्रोल में भी लॉस होगा, लेकिन विद्युत में बहुत कम से कम लॉस होगा। तो साथियों इस वजह से सरकार हमेशा इसी पे काम कर रही है कि जल्द से जल्द जितनी भी रेलगाड़ियाँ हैं वो विद्युतीकृत हो जाएँ उसका। जैसे भारत वंदे वंदे भारत आया हुआ है, ये क्या है, इसका जो पूरा का पूरा इंजन है ना दोस्तों, ये पूरा विद्युत ही है, मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी से। जैसे चीन हो गया, जापान हो गया, यहाँ पर देख रहे हैं जो मेट्रो गाड़ियाँ हैं वो क्या हैं, सब कुछ सब कुछ तो इलेक्ट्रिसिटी पे काम कर रही हैं, समझ रहे हैं। मेट्रो सिटी जो जितने हैं मेट्रो सिटी हैं सब मैग्नेट से थोड़े चलती हैं, सब सब विद्युत से चलती हैं, इलेक्ट्रिसिटी से चलती हैं। उसमें क्या होता है कि कम लॉसेस होते हैं और एनर्जी कम व्यय होता है, है ना। पूरा का पूरा जितना एनर्जी दिया जाता है वो पूरा का पूरा लगभग लगभग पूरा यूज में आ जाता है, कम लॉस होता है। इस वजह से जो आय हुआ हमारा, मतलब बचत ज़्यादा होती है। इस तरह याद कर लेंगे। यह पहला दोस्तों है आपका विद्युत वाला, मतलब सी, इसका राइट आंसर सी होगा। सी में हमको दक्षता सर्वाधिक मिलेगी। चलिए नेक्स्ट, वेग को यदि दोगुना कर दिया जाए तो संवेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? साथियों इसके लिए हमने कल भी एक प्रश्न बताया था, लेकिन उसमें गतिज ऊर्जा को लेकर बताया था, हाफ एम वी स्क्वायर। इसमें संवेग की बात किया तो संवेग बराबर आपको पता होना चाहिए क्या होता है। संवेग यानी कि मोमेंटम बराबर होता है एम इंटू we. अब इसमें देखिए क्या बोला है, यदि दोगुना कर दिया जाए वेग को, अगर वेग को आप दोगुना करते हैं, टू we करते हैं, तो आपका क्या होगा, पी क्या होगा, डबल हो जाएगा भाई, जाहिर सी बात है। या आप चाहे एम को दोगुना करें चाहे वी को दोगुना करें, एम को चार गुना करें वी को चार गुना करें, क्योंकि P directly proportional to M है, P directly proportional to V है, दोनों एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। तो चाहे आप एम को जितना गुना बढ़ाएंगे उतना गुना आपका पी बढ़ेगा, संवेग बढ़ेगा, जितना गुना आप वी को बढ़ाएंगे उतना गुना आपका पी बढ़ेगा। तो जाहिर सी बात है अगर आप दो गुना वी को बढ़ाए हैं तो दो गुना हो जाएगा आपका संवेग। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। एक वस्तु को जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भरता होती है, जो एक कोई वस्तु है उस जो जड़त्व की निर्भरता होती है किस पे निर्भर करता है जड़त्व? दोस्तों जड़त्व मतलब क्या, न्यूटन के गति का प्रथम नियम। जड़त्व, जड़त्व दो प्रकार से होता है, एक विराम का जड़त्व, एक गति का जड़त्व। जब बस स्टार्ट होती है, जब आप बस में बैठे हों और बस के यात्री पीछे की तरफ झुक जाते हैं जब बस स्टार्ट होता है, तो वो उस समय होता है दोस्तों विराम का जड़त्व, क्योंकि आप पहले विराम में थे, बस अचानक चली, आप पीछे की तरफ झुक गए, लेकिन आपकी कमर के नीचे वाला हिस्सा बस के सीट पर ही बैठा है, यह होता है विराम का जड़त्व। एक गति का जड़त्व होता है, जब अचानक से जो बस ब्रेक लेती है तो आपका धड़ आगे हो जाता है। तो ये होता है दोस्त साथियों किसका, बिना गति का जड़त्व होता है। गति मतलब बस गति में थी, अचानक ब्रेक लगा दी, तो इस तरह समझ सकते हैं दो प्रकार का जड़त्व होता है। तो बताइए जड़त्व किस पे निर्भर किया, जड़त्व तो किस पे निर्भर किया बताइए फटाफट साथी, आपको आना चाहिए। द्रव्यमान पे निर्भर किया कि संवेग पर निर्भर किया कि आवेग पर निर्भर किया, आखिर किस पे निर्भर किया जड़त्व, बताइए जड़त्व किस पे निर्भर किया। देखिए आपको सोचना है खुद से। अरे भाई द्रव्यमान पे ही तो निर्भर किया, बताइए किस पे निर्भर किया, द्रव्यमान पर साथी। देखिए जब आपका धड़ आगे जा रहा है तो एक द्रव्यमान ही तो हो आप, बस में बैठे हो, हवा थोड़े हो, हवा नहीं ना हो आप, तो द्रव्यमान साथी। इसके लिए डायरेक्ट आप देखिए बिल्कुल कुछ नहीं सोचना है, थोड़ा सा माइंड पे थोड़ा सा हल्का सा, बहुत science ऐसी चीज़ है ना कि आप science हो गया और आपका भूगोल हो गया, ये सब क्या है, बिल्कुल एक तरह से आप फील लीजिए उसमें, जितना ज़्यादा उसमें घुल मिल जाएंगे वो सारी चीज़ें आपकी फ्रेंड हो जाएंगी और बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ें आपको रटना नहीं पड़ेगा साथियों, आप एक कॉन्सेप्ट से सारी चीज़ें हल कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, एक मकान की छत से भूमि की ओर एक पत्थर गिराया जाता है, उस पत्थर की गतिज ऊर्जा अधिकतम कब होगी बताइए। ये ऐसा ही प्रश्न हम बताए थे लेकिन भार को लेके बताया था। जैसे ही कोई पृथ्वी पर पत्थर गिरने वाला होता है, गिरने से तुरंत पहले उसकी भार बहुत ज़्यादा होती है, यही हमने बताया था। सेम वही कंडीशन यहाँ पे होगा, गतिज ऊर्जा के साथ होगा, क्योंकि इसमें मास होता है दोस्तों हाफ एम we square, जिसमें मास होगा वह वेट का नियम फॉलो करेगा, यह चीज़ ध्यान रखेंगे। गतिज ऊर्जा गिरने से तुरंत पहले, कोई वस्तु अगर गिर रहा है धरती पर तो गिरने से तुरंत पहले, वही थोड़े से समय से पहले, जैसे यहाँ पे पृथ्वी है, अब गिरने ही वाला है, टच होने से ही तुरंत पहले वाला समय, जो एक सेकंड वाला समय होता है, उसी समय उस वस्तु का बहुत ही भारी, मतलब सबसे ज़्यादा वेट होगा, सबसे भारी वेट होगा, सबसे ज़्यादा उसमें ऊर्जा होगी। कब? जब वो पृथ्वी पे थोड़ा सा ही टच होने वाला ही हो, उसके जस्ट ऊपर वाला हिस्सा, मतलब एक सेकंड ही में वो टच हो जाएगा, तो एक सेकंड में जब टच हो जाएगा उसके तुरंत पहले उसकी गतिज ऊर्जा बहुत अधिकतम होगी, यानी कि राइट आंसर क्या होगा साथियों, भूमि पर पहुंचने के ठीक पहले, यह वाला राइट आंसर सी होगा। चलिए जिसका जिसका आंसर आ रहा है बेहतरीन तरीके से वो सीख रहे हैं और कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर रहे हैं। नेक्स्ट, रॉकेट की गति पर निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है? ये तो बहुत ही आसान है भाई, रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण का सिद्धांत लागू होता है बता दीजिए। अभी तो हमने बताया था साथी ना, संवेग संरक्षण, जस्ट इसके पहले वाला क्वेश्चन समान था जो रॉकेट वाला था, उसमें ऊर्जा संरक्षण था, इसमें संवेग संरक्षण है। नेक्स्ट, वायुयान खड़े लूप में हवाई करतब दिखा सकता है। अच्छा बताइए वायुयान किस कारण से वो खड़े लूप, जैसे आप एक चिड़िया को देखते होंगे, वो चिड़िया क्या करती है, जैसे बगुला, बगुले की बात छोड़ दीजिए, एक चिड़िया आती है जिसका नाम हम लोग गांव की भाषा में खटकोड़वा बोलते हैं, खटफोड़वा, ये वो एक बार में बहुत तेज़ी से खटफोड़ कर सकता है, है ना। इस प्रकार से अगर वो चिड़िया आसमान में उड़ती है तो अचानक से एक ही जगह खड़ी हो जाती है, एक ही जगह खड़ी हो जाती है, वो चिड़िया एक ही जगह खड़ी हो गई। अब वो खड़ी होकर पता है क्या करती है, अपने शिकार को देखती है, जैसे कीड़े मकोड़े पतंगे ये सब उड़ते हैं ना, उसको देखती है, और कीड़े मकोड़े पतंगे उसको ये समझ लेते हैं कि वो निर्जीव है और उसके आसपास से उड़ने लगते हैं, तो वो तुरंत लपक्का मारती है, उसे खा जाती है। मतलब क्या हो, कंसंट्रेशन उसका बना अपना बनाती है। अब क्यों बनाती है कंसंट्रेशन?
क्यों? क्योंकि एक गुरुत्व के कारण साथी, अब याद रखें गुरुत्व के कारण, अगर गुरुत्व उसका निर्भर है, गुरुत्व के कारण, जैसे कि बहुत लोग बच्चे छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, डंडे को हाथ पे रख के नचा लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो क्या करते हैं, बैलेंस बना लेते हैं, बैलेंस है ना, बैलेंस बना लेते हैं, इस वजह से वो करामात दिखा पाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जो साथियों, अभिकेंद्र बल के कारण होगा, गुरुत्व के कारण होगा, बताइए। हंड्रेड का राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों? अभिकेंद्र बल होगा, ना कि गुरुत्व केंद्र होगा, अभिकेंद्र बल होगा। ये देखिए हमने गलत लगा दिया था, अभिकेंद्र बल के कारण होगा साथी, इसमें राइट आंसर बी होगा साथी, इसको थोड़ा माफ करिएगा, अभिकेंद्र बल इसका राइट होगा ना। चलिए नेक्स्ट, प्रक्षेप का पथ होता है, ये वेरी सिंपल है। जैसे आप कभी किसी कार में बैठे हों, अगर आप कार में बैठकर कोई चीज़ फेंकते हैं तो आपके लिए तो वो लीनियर मोशन होगा, वो लीनियर गति करेगा। कैसा? लीनियर, बिल्कुल रेखा में। लेकिन जो बाहर से आदमी देखेगा ना उसे इस प्रकार से दिखाई देगा। जैसे अगर आप कभी पैरासूट से कूदे हों तो पैरासूट से कूदते वक्त आपका तो, आपको तो लीनियर दिखेगा, लेकिन जो आप जहाँ से कूद रहे हैं अगर वहाँ भी कोई आदमी खड़ा है पैरासूट से आपको कूदते हुए देख रहा है तो उसको आपकी गति पर इस तरह परवलय दिखाई देगा। समझ रहे हैं ना, इस तरह परवलय, बिल्कुल परवलयकार गति दिखाई देगी, इस प्रकार से गति। जैसे हमारा अर्थ है घूमती है तो इलिप्टिकल, इलिप्टिकल मतलब परवलयकार, तो बिल्कुल पचक जाती है। क्यों? वो तो हवा के प्रेशर की वजह से घूमती इतनी स्पीड में है कि वो पचकती हुई हमको, मतलब गोल तो है हमारी पृथ्वी, रियल में हमको गोल है, गोल ही है हमारी पृथ्वी, लेकिन दिखाई नहीं देती, अंडाकार दिखाई देती है। क्यों? घूमने के कारण अंडाकार हो जाती है। सेम उसी प्रकार से अगर प्रक्षेप का पथ पूछा जाता है तो साथियों, तो क्यों, मतलब प्रक्षेप का पथ जो होता है वो किस प्रकार का पथ है, तो बताएंगे परवलय पथ है, परवलय पथ है, है ना। चलिए नेक्स्ट, जब एक गैस के पात्र में दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका द्रव्यमान, बताइए। अब इसमें कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कितना ज़्यादा इजी प्रश्न है, सोच सकते हैं आप, अपने दिमाग से सोचिए। घर में अगर आपको बोला जाता है कि भैया सिलेंडर में गैस कितना है, तो बोलेंगे जो सिलेंडर आता है फुल, इंडियन सिलेंडर होता है हमारे यहाँ, तो वही आता है, तो हम वही बता रहे हैं, उसमें ग्यारह किलो लगभग लगभग गैस होते हैं। ग्यारह किलो गैस होते हैं, उसको किस प्रकार से भरा जाता है? कंप्रेस करके भरा जाता है। अभी ग्यारह किलो गैस को हम निकाल के बाहर कर लेंगे तो क्या उसका द्रव्यमान घट जाएगा? नहीं ना। अगर फिर से कंप्रेस कर देंगे क्या बढ़ जाएगा? नहीं दोस्तों ना। तो वही चीज़, मतलब द्रव्यमान उसका क्या रहेगा? स्थिर रहेगा। द्रव्यमान क्या रहेगा? दाब चाहे जितना बढ़ा लें आप, द्रव्यमान तो नियत ही रहने वाला है। चाहे आप एक किलो गैस को, एक किलो गैस को एक आधे लीटर वाले डब्बे में भर दो, चाहे एक, एक किलो गैस को आप दो लीटर वाले डब्बे में भर दो, समझ रहे हैं ना। दो लीटर वाले डब्बे में भरो चाहे आप आधे लीटर वाले डब्बे में भरो, तो उसका भार तो हमारा एक ही लीटर रहेगा, एक ही लीटर के बराबर रहेगा। एक लीटर मतलब कि नौ सौ साठ ग्राम के आसपास में आता है एक लीटर बराबर, है ना। समझ रहे हैं कि नहीं? केजी नहीं, केजी दूसरी चीज़ है, केजी मतलब एक हज़ार ग्राम। अगर लीटर की बात करेंगे तो लीटर में नौ सौ साठ ग्राम के आसपास होता है, नौ सौ छप्पन, चौवन, साठ यही होता है। तो इस चीज़ को याद रख लेंगे साथ ही, इसका राइट आंसर स्थिर रहेगा।
चलिए नेक्स्ट, पैराशूट धीरे धीरे नीचे आता है जबकि उसी ऊंचाई से फेंका गया पत्थर तेजी से गिरता है। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, लाजवाब प्रश्न है, ऐसे प्रश्न एग्जाम में आते हैं साथियों। चलिए बताइए, अब देखिए पैराशूट को आप कहाँ से फेंक रहे हैं, कहाँ से कूद रहे हैं? आप हवा से कूद रहे हैं। जब हवा से कूदेंगे तो आपका पैराशूट इस प्रकार से खुलेगा साथी, आप यहाँ पे लटके हुए हो, इस प्रकार से आपका पैराशूट इस प्रकार से कूदे खुलेगा छाते के नुमा। जब आपका पैराशूट खुलता है तो आसपास की जो हवा होती है इसे क्या करती है, यहाँ से हवा, यहाँ से हवा, इसे क्या करती है, रोकती है, रजिस्ट करती है कि आप नीचे मत जाओ। लेकिन नीचे आता है पैराशूट क्योंकि वेट है आदमी का, इस वजह से वो नीचे आता है। लेकिन कैसे नीचे आता है? आराम आराम से नीचे आता है। किस कारण से? हवा के रजिस्टे-, रेजिस्टेंस के कारण। हवा का रजिस्ट करता है, हवा उसे रोकने की क्षमता करता है, क्योंकि इसकी एरिया बढ़ जाती है। एक यह कारण भी हो सकता है, एरिया बढ़ने के कारण वह स्लो नीचे आता है। एरिया बढ़ जाता है तो हवा का प्रेशर ज़्यादा लगता है नीचे से, ये चीज़ याद रखेंगे साथी। लेकिन जो पत्थर है, क्या पत्थर में क्षेत्रफल ज़्यादा है? क्या पत्थर ऐसा चीज़ है कि प्लास्टिक नुमा है, उसको हम खोल दिए तो वो हवा का रजिस्ट करेगा? ऐसा कुछ नहीं है, पत्थर तो नीचे आएगा। तो बताइए क्यों? क्योंकि पैरासूट के पृष्ठ का क्षेत्रफल ज़्यादा होता है अतः वायु का प्रतिरोध अधिक होता है साथी। इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट, चलती गाड़ी से एक पत्थर गिराया जाता है, जमीन पर खड़े एक प्रेक्षक के लिए जमीन पर पहुंचता हुआ पत्थर किस प्रकार का पथ लेता हुआ दिखाई देगा? भाई यही तो हमने बताया है अभी, यही ना बताया है। जब जमीन पर कोई आदमी खड़ा है, कोई गाड़ी से कोई पत्थर या फिर कोई वस्तु फेंका जा रहा है, तो जमीन मतलब बाहर जो गाड़ी के है उसको परवलयकार दिखाई देगा, और जो गाड़ी में होगा उसको लीनियर दिखाई देगा। अभी देखिए हम एक चीज़ आपको और बताते हैं, इसका राइट आंसर ई होगा। एक चीज़ कॉन्सेप्ट ध्यान से सुनिएगा साथी, अगर आप किसी रेल या फिर किसी डब्बे में किसी गाड़ी में बैठे हुए हैं, अगर गाड़ी चल रही है, अगर गाड़ी चल रही है, अगर आप गाड़ी में बैठे हुए हैं, गाड़ी में बैठे हुए आदमी और गाड़ी चल रही है, अगर आप किसी गेंद को उछालते हैं तो वह गेंद कहाँ पे गिरेगी? आपके हाथ में गिरेगी। तब का कंडीशन यह है, जब तभी आपके हाथ में गिरेगी जब गाड़ी चल रही हो पहले से तब। अगर आप गेंद उछालते हैं, आपके गेंद उछालने से पहले गाड़ी नहीं चल रही थी, जैसे ही आपने गेंद उछाला वैसे ही गाड़ी चल गई, तब आपका गेंद पीछे गिरेगा आपसे। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। दो कंडीशन है हमने बताया, जब गाड़ी चल रही हो, गाड़ी चलती हुई गाड़ी में जब आप गेंद उछालेंगे तो आपके हाथ में ही गिरेगा गेंद, लेकिन आपके गेंद उछालने के बाद गाड़ी चली तो गेंद आपके पीछे जाके गिरेगी, आपके पीछे वाले सीट पर साथी। इस चीज़ को याद रखेंगे, ये कॉन्सेप्ट है, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, द्रव्यमान ऊर्जा संबंध किसका निष्कर्ष है? द्रव्यमान ऊर्जा संबंध किसका निष्कर्ष है साथी? तो बस बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप, आपने सुना होगा सापेक्षिकता का सिद्धांत, E equal to M C square, E equal to M C square साथियों आपने सुना होगा, कल भी इसकी चर्चा हुई थी। तो ई देखिए यहाँ पे द्रव्यमान है, यहाँ पे एनर्जी है, मतलब कि प्रकाश की चाल या एनर्जी के ही रूप में होता होता है। जितनी भी लाइट होते हैं, जितने भी तरंगे होते हैं, एक प्रकार का एनर्जी ही होता है, है ना। तो E equal to M C square साथी ये क्या है? सापेक्षक, सापेक्षकता का सिद्धांत है, याद रखेंगे। एक कमेंट करेंगे आप लोग, अभी कल ही बताया गया था, जो सापेक्षकता का सिद्धांत है वो किसने दिया था? सापेक्षकता का सिद्धांत किसने दिया था साथी? फटाफट सबका कमेंट आना चाहिए। जितने बच्चे देखते हैं, सुमन राव जी हो गई, मौर्य जी हो गए, बर्नवाल जी हो गए, जितने लोग देखते हैं सबका कमेंट आना चाहिए। और जो बच्चे देखते हैं उनसे एक रिक्वेस्ट होती है फाइनली हमारी कि अगर उनको वीडियो सेशन अच्छा लगता है तो कम से कम डेली दो ऐसे दोस्त को लाइव ला के दिखाया करें वीडियो, जिससे कि इसका रीचमेंट बढ़े। साथियों पता है बहुत ही मेहनत लगता है वीडियो कलेक्ट करने में, वीडियो को कंटेंट्स बनाने में, इतना बोलने में, लेकिन इस पर हम, हमको कुछ कोई एतराज़ नहीं है, हम तो देंगे, उसके लिए देंगे जो डेली देखता है। जैसे सुमन राव हो गई और दो तीन बच्चे हो गए जो डेली देखते हैं क्लास, उनके लिए तो हम देंगे। जैसे अंगराज करके हैं, वो भी कभी काल के आ जाते हैं। तो इस तरह के बच्चे हैं जो कि डेली देखते हैं, फॉलो करते हैं, तो उनको, उनके लिए तो बना ही है, है ना। तो आप लोग डेली देखें, कमेंट करें और हमको अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। अगर आप ज्योग्राफी का भी सेशन फॉलो कर सकते हैं तो करिए। देखिए अगर आप सारे सेशन देख रहे हैं तो हंड्रेड वन बताते हैं दोस्तों, हंड्रेड इन वन परसेंट, यानी कि एक सौ एक परसेंट चांस है आपका सिलेक्शन का। क्योंकि हम पूरा यह नहीं देखते हैं कि कौन सा बच्चा देख रहा है, कौन सा नहीं देख रहा है, हमको मेहनत करना है कि नहीं करना है, बच्चे नहीं देख रहे हैं तो मेहनत नहीं करना है, ये सब हम नहीं देखते। हमको सिर्फ कंटेंट देना है, बेहतरीन कंटेंट सारे विषय पे मिलेगा। जैसे ही फिजिक्स खत्म होता है, फिजिक्स में कम से कम नहीं तो हम प-, पाँच से छः हज़ार प्रश्न लाएंगे, वैसे ही केमिस्ट्री स्टार्ट करेंगे, सिर्फ उसी तरह बायो भी स्टार्ट करेंगे। इस तरह science का पूरा माहौल ही बना देंगे बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। अब इसमें कि आप दो तीन बार जब भी आपका एग्जाम हो तब आप देख कर जाइए, बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन करके आएंगे साथियों। आप विश्वास नहीं मानोगे, यहीं से प्रश्न फंसेगा आपके एग्जाम में। हंड्रेड इन वन परसेंट साथियों बता रहे हैं, यहीं से प्रश्न फंसेगा। current affair का सेशन देखिए, ज्योग्राफी का सेशन देखिए, मैथ का सेशन देखिए, सारे सेशन देखिए। हिंदी पूरा पढ़ा के खत्म कर दिया गया। SSC GD लेवल को हो, चाहे आपका रेलवे लेवल का हो, चाहे, चाहे जो लेवल हो, यूपी टेट वगैरह का, सब खत्म हो गया है। देखिए हिंदी जाके बेहतरीन तरीके से ट्रिक से पढ़ाया गया है। छंद जो आदमी को नहीं याद होता था, छंद वह आदमी मतलब बेहतरीन तरीके से पढ़ लिया। बहुत सारे बच्चे हैं कमेंट भी किए हैं, सर छंद ऐसा हमने कभी नहीं पढ़ा था। लेकिन आप लोग देखेंगे तब ना, एक दो लोग के देखने से थोड़े होगा। आप लोग देखिए, शेयर करिए, थोड़ा सा मेहनत करिए साथियों। जितना हम करते हैं उससे बस एक परसेंट आपको ज़्यादा करना है, सिर्फ एक परसेंट ज़्यादा करना है। चलिए इसमें बताइए इसका राइट आंसर। निर्वात में यदि तीन वस्तु लोहा, कागज, पत्थर को गिराया जाए, पृथ्वी पर कौन पहले पहुंचेगा? भैया बताइए, निर्वात में गिराया जा रहा है, हवा नहीं है वहाँ पे, कोई माध्यम नहीं है, तो तीनों एक साथ ही पहुंचेंगे साथियों। इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। इसमें इस वजह से क्रम कम प्रश्न लिया गया है क्योंकि यह चैप्टर आपका था गुरुत्वाकर्षण का और यह खत्म हो गया। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे पदार्थ के सामान्य गुण, जैसे ठोस, द्रव, गैस हो गए, प्रत्यास्थता गुणांक हो गया, दाब हो गया, इस पर चर्चा करेंगे। बताइए इसका राइट आंसर। यदि एक कण का वेग अपने प्रारंभिक मान का एक तिहाई कर दिया जाए तो कण का गतिज ऊर्जा क्या होगा? अरे यार साथियों, ये तो बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, बेहतरीन प्रश्न है। या कहाँ कहाँ पूछा गया हम आपको बताते हैं। देखिए आरआरबी कोलकाता में पूछा गया है। आरआरबी मतलब जो रेलवे एग्जाम कराती है ना, यूपी टेट वगैरह का, सॉरी इसका ना क्या एनटीपीसी वगैरह का, एनटीपीसी, लोको पायलट, जेई, वहाँ पे पूछा गया दो बार। यूपी पीसीएस से पूछा गया है, यूपी टेट में दो बार पूछा गया है। यूपी टेट का पेपर उठाएंगे जो हमने सॉल्व कराया है, वहाँ पर भी शायद आपको मिल जाएगा ऐसे प्रश्न। यूपी टेट में दो बार पूछा गया है साथ ही आपका सुपर टेट, सुपर टेट में तीन से चार बार पूछा गया है। सुपर टेट जो इस बार का सुपर टेट हुआ था पिछला, जो उनहत्तर सौ भर्ती कराई थी ना, उसमें भी पूछा गया था साथी। तो आप लोग बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे हो, ये माना करें। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
एक बटे नौ होगा। अब इसको कैसे एक बटे नौ होगा सर, इसको बता-, बताइए तो, देखिए ध्यान से सुनिए दोस्तों। गतिज ऊर्जा बराबर होता है half M V square, half M V square, यही तो होता है। बोला जा रहा है यदि कण का वेग अपने प्रारंभिक वेग का एक तिहाई हो जाता है, कण का वेग जो v है ना, यह पहले v है, अब एक तिहाई होता है, एक तिहाई का मतलब एक बटे तीन हो जाता है, तो तीन का स्क्वायर होगा, मतलब एक बटे नौ आया। अब एक बटे नौ भी पहले v ही था, v का स्क्वायर, अब एक बटे नौ v का स्क्वायर हो गया, तो एक बटे नौ गुना तो बढ़ा ना, तो एक बटे नौ राइट आंसर होगा साथी। इस तरह लगाते हैं। नेक्स्ट, वायु शक्ति में, वायु शक्ति में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? वायु शक्ति में ऊर्जा का कौन सा रूप बताइए तो। गतिज ऊर्जा तो होता है वायु में, अगर हवा चल रहा है तो उसमें गतिज ऊर्जा होता है। जैसे विंड, विंड एनर्जी से कलेक्ट करते हैं हम, उसको कलेक्ट करके विंड एनर्जी को रोक कर दोस्तों उसे टरबाइन वगैरह चलाकर हम क्या करते हैं साथियों, बिजली का उत्पादन करते हैं। वो बिजली का उत्पादन हम और आप जैसे आदमी यूज करते हैं। सरकार यही तो करती है, जो आपका बांध हो गया, बांध बनाती है, बांध से वो बिजली उत्पादन उत्पन्न करती है। जो विंड एनर्जी हो गया, विंड मतलब हवा हो गया, हवा पवन चक्की से बोलते हैं, वो चलाकर हवा का वहाँ से हवा को रोककर और उसको कंप्रेस करा के दोस्तों वहाँ से विद्युत एनर्जी निकालती है। टाइड एनर्जी हो गया, जो, जो कि, अ, समुद्र में लहरें वगैरह आती हैं, उसको रोककर बांध बनाकर वहाँ से विद्युत उत्पादन होता है। तो ये सब क्या है, ये सब गति के ही एग्जाम्पल हैं साथी। तो याद रखें गतिज ऊर्जा होगा यहाँ पर। नेक्स्ट, डायनेमो, बेहतरीन प्रश्न है, आज का लास्ट प्रश्न है साथी, क्योंकि आज ये चैप्टर आपका फिनिश हो रहा है। इसमें कम से कम हम लोग इकतीस यानी कि प्रश्न पहले कर चुके थे और यह इक्कीस यानी कि इक्यावन बावन प्रश्न केवल एक चैप्टर पर साथी हम बता रहे हैं, इससे एक भी बाहर प्रश्न नहीं आएगा। आप बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे हो। दो मतलब कि आपका पांचवा टेस्ट है, यह याद रखेंगे साथी। पूरा का पूरा आप रिवीजन करते रहिए। डायनेमो का मतलब क्या, मैकेनिकल एनर्जी को विद्युत एनर्जी में चेंज करेगा, मैकेनिकल एनर्जी को विद्युत एनर्जी में चेंज करेगा साथी। ये आपका सॉरी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, हाँ सही है, यही आपका राइट आंसर होगा, यानी कि सी। दोस्तों इस तरह के बेहतरीन प्रश्न पाने के लिए आप डेली सेशन को फॉलो करें और डेली नौ बजे सेशन होता है, आप फॉलो करें। अगर पाँच दस मिनट लेट हो जाता है तो माफ़ किया करिए, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, इशू की वजह से हो जाता है। बशर्ते आप डेली सेशन फॉलो करिए और जितने भी क्लासेस चलते हैं सुबह नौ बजे, सॉरी सुबह छः बजे करंट अफेयर का वह देखिए, और वो भी बारह तेरह मिनट का ही होता है साथियों। अगर आप उसे देखते हैं तो दिन भर ऊर्जावान रहेंगे। और ज्योग्राफी का जितना सेशन हो चुका है उसको फॉलो करिए। वैसे हो जाता है तो लास्ट तक अगर आप पहुंच जाते हैं तो कमेंट करिए, उसके बाद ही नेक्स्ट क्लास पढ़ाया जाएगा साथियों, अन्यथा हम नेक्स्ट क्लास बहुत जल्द लाएंगे, आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें। बस पब्लिक थोड़ी सी आने लगे, जैसे कि बच्चे देखने लगे तो थोड़ा सा मन को क्या मिलता है, तसल्ली मिल जाता है कि हाँ हमारा मेहनत सफल हो रहा है, और अंदर से खुद मोटिवेशन आता है। जिस प्रकार से आप पढ़ लेते हो, कोई एग्जाम क्लियर कर लेते हो, मोटिवेशन आता है ना, उसी प्रकार से हमें भी जब आप बहुत संख्या में होते हो, बहुत संख्या में लाइक करते हो, कमेंट करते हो, तो बहुत ही अंदर से मोटिवेशन होता है, ऊर्जावान हो जाते हैं साथी। ऊर्जा दोगुनी चौगुनी पाँचगुनी हो जाती है कि बच्चे देख रहे हैं, डेली सेशन आना चाहिए, एक भी से, एक भी दिन सेशन नहीं रुकना चाहिए, इस तरह से साथी। चलिए, अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करेंगे आप, और इसी तरह बने रहिए, अपने तबीयत का ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।